Hello friends, welcome to our channel Kuldeep Jain Official में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, CPCT Exam Analysis को सॉल्व करते हुए हम computer के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं। उसी श्रृंखला में आज की वीडियो में हम 19 March 2023 के 1st shift में आए हुए computer के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो आज क्वेश्चन नंबर 1 से 26 तक के क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। prevoiusyearquestion को लगाने से आपको परीक्षा का पैटर्न, क्वेश्चन के डिफिकल्टी लेवल पता चलते हैं। तो यदि आपने मेरी वीडियो शुरू से देखी है तो अभी तक आप समझ गए होंगे कि cpctexam के पैटर्न क्या है और किस तरीके से हम इन क्वेश्चन को लगा करके इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, किस तरीके से 50 प्लस स्कोर को हम गेन कर सकते हैं। तो यदि आपने वो सारी वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। मैंने 500 मोस्ट इंपोर्टेंट computer के क्वेश्चन को भी सॉल्व कराया है, उसको भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा, ये सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपोर्टेंट हैं। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम पर प्रोग्राम की गति को बढ़ाने के लिए उपयोग की जाने वाली यूटिलिटी को क्या कहा जाता है? यूटिलिटी को क्या कहा जाता है जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में उपयोग होती है उनकी गति को बढ़ाने के लिए? Option A disk defragmenter, option B disk cleanup, option C disk formatter, option D disk analyser. तो जो डिफ्रेगमेंटेटर है यह क्या करता है, डिस्क की जो अव्यवस्थित फाइल है उनको एक जगह पे व्यवस्थित करके उसमें यूटिलिटी बढ़ाता है, उसको उसकी गति को बढ़ाने में उसकी मदद करता है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आपका ऑपरेटिंग सिस्टम से एक या दो क्वेश्चन आपके cpctexam में पूछे ही पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे प्रोग्रामिंग भाषा पीएचपी के निर्माता के रूप में जाना जाता है? तो पीएचपी के निर्माता के रूप में फ्रेंड्स हम जानते हैं रसमस लेरडोर्फ को। इनको आप पीएचपी जो प्रोग्रामिंग भाषा है इनके जनक के रूप में या फिर निर्माता के रूप में जानते हैं। तो आपसे प्रोग्रामिंग भाषा के जो फाउंडर हैं या फिर निर्माता हैं उनसे एक ना एक क्वेश्चन आपसे जरूर पूछा जाता है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमएस एक्सेल 2013 में कौन सा फंक्शन द्विपद वितरण या फिर बायो बायनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का उपयोग करके एक परीक्षण के परिणाम की संभावना देता है? तो इनमें से कौन सा फंक्शन देगा फ्रेंड्स? तो इनमें से जो बी वाला है ये binom dot D I S T dot range function, ये क्या करता है, आपको जो द्विपद वितरण का उपयोग करके एक परीक्षण परिणाम देने की संभावना देता है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। तो आपको ये एक्सेल से एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है जिसमें कौन सा फंक्शन है, ये फंक्शन से रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाएगा। तो इन क्वेश्चन को भी आप नोट कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न की में से कौन सी एक टोंगल की नहीं है? यहाँ पे ये वाला की है, कौन सी की टोंगल की नहीं है? Option A control, option B scroll lock, option C num lock, option D caps lock. तो आपकी कैप्स लॉक टोंगल की होती है, नम लॉक भी क्या टोंगल की होती है और आपकी स्क्रॉल लॉक भी क्या होती है आपकी टोंगल की। कंट्रोल ये कॉम्बिनेशन की होती है, तो यही आपकी आंसर हो जाएगा, ये टोंगल की नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह भाषा जो computer समझ और निष्पादित कर सकता है क्या कहलाती है? ऐसी भाषा का क्या नाम होगा जो computer समझ सकता है और उसको प्रोसेस कर सकता है? तो ये आपके ऑप्शन है मशीन और binary, option B application software, option C program system program और ऑप्शन डी उच्च स्तरीय भाषा। तो जो computer भाषा समझ सकता है वह कौन सी भाषा हो जाएगी आपकी? मशीनी भाषा और binary language. Computer binary language को समझता है और मशीनी लैंग्वेज को समझता है। तो ये क्वेश्चन भी आपका फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है किसी भी एग्जाम में, CPCT exam में तो ये पूछा ही जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरी पीढ़ी के computer प्रोसेसर की स्पीड किसमें मापी जाती थी? तो प्रोसेसर की स्पीड और पीढ़ी से संबंधित, आपकी जनरेशन से संबंधित एक से दो क्वेश्चन आपके हर शिफ्ट में पूछे जाएंगे। तो तीसरी पीढ़ी के computer की स्पीड मापी जाती है friends milli second, micro second, nano second या पीको सेकंड। तो इसकी स्पीड मापी जाती है फ्रेंड्स नैनो सेकंड में। तीसरी पीढ़ी के computer की जो प्रोसेसर की स्पीड मापी जाती है नैनो सेकंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनिक्स में हु कमांड का क्या उपयोग होता है? तो आपसे यूनिक्स की कमांड और लिनक्स की कमांड, इनसे एक से दो क्वेश्चन आपसे पूछे ही जाएंगे। तो इन क्वेश्चन को आप एक जगह पे नोट कर लीजिए जिससे आप उसको रिवाइज कर सकें बार बार, या फिर आप बार बार वीडियोस को देख करके भी रिवाइज कर सकते हैं। तो किसमें हु कमांड का उपयोग क्यों किया जाता है? ऑप्शन ए वर्तमान में लॉगिन उपयोगकर्ता की सूची बनाना, या फिर डायरेक्टरी हटाना, ऑप्शन सी फाइल प्रदर्शित करना, ऑप्शन डी एक समय में एक फाइल के पेज को प्रदर्शित करना। तो हु कमांड का उपयोग किया जाता है फ्रेंड्स वर्तमान में लॉगिन उपयोगकर्ताओं की सूची बनाना। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से रोम्स हार्डवायर्ड डिवाइस होते हैं जिसमें डेटा या निर्देशों का एक सेट पहले से प्रोग्राम किया गया होता है? तो रोम्स हार्डवायर डिवाइस को आपको देखना है। तो ये मास्क्ड रोम या फिर पी रोम ईपीरोम और ईईपीरोम, इनके फुल फॉर्म मैंने आपको पिछली वीडियोस में कराए हैं, वहां से देख सकते हैं। तो इसमें जिस जो हार्ड वायर्ड डिवाइस होते हैं उसको बोला जाता है मास्क्ड रोम। ऑप्शन ए सही आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें है एम एस वर्ड 2016 में लाइन और spacing paragraph drop up menu में अंतिम दो विकल्प खालिस्तान स्पेसिंग विकल्प होते हैं। तो एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल जो आपसे इसके क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, जिसमें एम एस वर्ड के क्वेश्चन मैंने मोस्ट इंपोर्टेंट 50 क्वेश्चन कराए हुए हैं, तो आपको वो वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएगी, वहां से आप देख सकते हैं। तो ऑप्शन ए पूर्व निर्धारित रेखा, ऑप्शन बी अनुकूलित लाइन, ऑप्शन सी अनुच्छेद और ऑप्शन डी कॉलम। तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स अनुच्छेद या फिर पैराग्राफ। पैराग्राफ स्पेसिंग विकल्प हैं। तो लाइन और spacing paragraph drop up menu के अंतिम दो विकल्प होते हैं, कौन से? अनुच्छेद या फिर पैराग्राफ स्पेसिंग विकल्प। नेक्स्ट, बायोमेट्रिक उपकरण खाली स्थान के लिए सर्वोत्तम तकनीक प्रदान करता है। Option A access control, option B antivirus protection, option C data encryption, option D email security. तो बायोमेट्रिक उपकरण जो हैं वह आपके एक्सेस कंट्रोल के लिए सर्वोत्तम तकनीक प्रदान करते हैं। जैसे कि आपका फोन ही होगा तो आप फिंगरप्रिंट के माध्यम से उसको उसका लॉक ओपन करते हैं या फिर फेस डिटेक्टर के माध्यम से आप अपने मोबाइल को आप अनलॉक करते हैं, जिससे आपको उसके अंदर एक्सेस प्रदान करता है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, access control. Next question, motherboard पर मौजूद निम्न में से कौन सा एक्सपेंशन स्लॉट चौसठ बिट हाई स्पीड बस प्रदान करता है? Option A I S A, option B PCI, option C PCI express 1.0, option D AGP। तो जो सर्वोत्तम स्लॉट हाई स्पीड बस प्रदान करता है वह है पीसीआई, ऑप्शन नंबर बी। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए दशमलव संख्या के द्विआधारी समकक्ष क्या है? द्विआधारी समकक्ष मतलब बायोनोमियल आपका क्या हो जाएगा? तो इसमें से हो जाएगा ऑप्शन डी 10111, ये इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसा उपकरण है जो किसी उपयोगकर्ता को एक विशेष पेन जैसी सलाह या फिर स्टाइलस। तो आप देखते हैं जो स्क्रीन बोर्ड, जो आपका वो टच पैनल होता है, आपका बोर्ड होता है, उस पर जिसके माध्यम से लिखा जाता है उसको बोला जाता है स्टाइलस। तो हाथ से ठीक उसी प्रकार छवियां, एनिमेशन और ग्राफिक्स बनाने में सक्षम करता है जिस प्रकार एक व्यक्ति कागज पर पेंसिल से छवि बनाता है। तो क्या है वह? डिजिटाइजर, ऑप्शन बी पक, बुक पैड या फिर पेंटाग्राफ। तो उसको बोला जाता है क्या? डिजिटाइजर। तो डिजिटाइजर एक ऐसा उपकरण है जिसके माध्यम से आप पेन के तरीके से लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न इनमें से कौन सी संख्याएं केवल जीरो और वन से बनी होती हैं? तो ये आपका साधारण सा क्वेश्चन है। Option A hexadecimal, option B decimal, option C binary और ऑप्शन डी हेक्साडेसिमल और डेसिमल दोनों। तो बाइनरी जो संख्याएं हैं वह केवल जीरो और वन से बनी होती हैं। तो ये क्वेश्चन भी आपका फ्रिक्वेंटली पूछ लिया जाता है फ्रेंड्स। तो ये इस तरीके से ये सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। अगर वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। इसी तरीके से और भी वीडियोस आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, टच स्क्रीन डिवाइस पर किसी वस्तु को बड़ा करने के लिए निम्न में से किस मल्टी टच गेस्चर्स का उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शन है पिच इन, ऑप्शन बी दो उंगलियों से scroll, option C enlarge button पर क्लिक और ऑप्शन डी डबल पिक। तो किसका उपयोग कर सकते हैं फ्रेंड्स? आप पिच इन का उपयोग कर सकते हैं उसको बड़ा करने के लिए, जूम करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, केवल एक केबल का उपयोग कर सभी computer को जोड़ने के लिए किस टोपोलॉजी का उपयोग किया जाता है? तो उसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बस, स्टार, रिंग या हाइब्रिड। तो केवल एक जो है आपकी रिंग का उपयोग करके या फिर एक केबल का उपयोग करके आप जिसको जोड़ सकते हैं वह कौन सी टोपोलॉजी है? आपकी बस टोपोलॉजी। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रिंटर की आउटपुट गुणवत्ता मापने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए प्रति इंच पिक्सल, ऑप्शन बी प्रति फ्रेम पिक्सल, ऑप्शन सी ऑस्पेक्ट अनुपात और ऑप्शन डी प्रति इंच डॉट। तो जिस प्रिंटर की गुणवत्ता मापी जाती है फ्रेंड्स प्रति इंच डॉट के माध्यम से, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमएस वर्ड का पेज ओरिएंटेशन निम्न में से किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए पेज के आकार, ऑप्शन बी पेज प्रदर्शित होने की दिशा, ऑप्शन सी पेज लेआउट और ऑप्शन डी पेज फिनिशिंग। तो किसको कहा जाता है फ्रेंड्स? पेज प्रदर्शित करने की दशा। तो ओरिएंटेशन के कितने प्रकार होते हैं ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइल सिस्टम के संदर्भ में एनटीएफएस का पूर्ण रूप क्या है? एक से दो फुल फॉर्म भी पूछे जाते हैं हर एक शिफ्ट में, तो ये आप लगभग हम 15 से 20 इसको डिस्कस कर चुके हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है friends? New technology file system. NTFS का फुल फॉर्म होता है न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में प्रिंटिंग कार्य को रोकने के लिए आप निम्न में से क्या करेंगे? ऑप्शन है अपने प्रिंटर को शट डाउन करेंगे, ऑप्शन बी अपने प्रिंटर को computer से डिस्कनेक्ट करेंगे, option C active printers dialog box में प्रिंट जवाब पर राइट क्लिक करेंगे और कैंसिल विकल्प को चयन करेंगे, ऑप्शन डी अपने computer से प्रिंटर पर पॉज कमांड भेजेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा friends active printers dialog box में प्रिंट जवाब पर राइट क्लिक करेंगे और कैंसिल विकल्प को चयन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि आपका राउटर डाटा डेटाग्राम भेजने में असमर्थ है या डेटाग्राम को डिस्कार्ड कर देता है तो निम्न में से कौन सा एरर मैसेज प्रदर्शित होता है? ऑप्शन है destination is unreachable, destination is unverified, destination is unavailable या destination is out of coverage. तो यदि आपका राउटर मैसेज भेजने में असमर्थ होता है तो जो है वह देगा डेस्टिनेशन अनरीचेबल, तो ये मैसेज आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिग्नल ट्रांसमिशन के संदर्भ में एम्पलीफायर में खाली स्थान से तात्पर्य इनपुट के सापेक्ष में आउटपुट पर प्राप्त तरंग रूप से भिन्नता से है। तो ऑप्शन ए अक्षमता, ऑप्शन बी दोष, ऑप्शन सी विरूपण, ऑप्शन डी नुकसान। तो सिग्नल ट्रांसमिशन के संदर्भ में एम्पलीफायर में जो डिस्टॉर्शन होता है या फिर विरूपण होता है उससे तात्पर्य इनपुट सापेक्ष में आपका आउटपुट पर प्राप्त तरंग रूप से भिन्नता से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी तरंग की तात्क्षणिक आवृत्ति में परिवर्तन करके वाहक तरंग के रूप वाहक तरंग में सूचना का कूटलेखन निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? Option A phase modulation, option B आयाम मॉड्यूलेशन, ऑप्शन सी आवृत्ति मॉड्यूलेशन और ऑप्शन डी क्षेत्र कलन मॉड्यूलेशन। तो इस मॉड्यूलेशन को कहा जाता है फ्रेंड्स, इसको कहा जाता है आवृत्ति मॉड्यूलेशन या फिर फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइल फॉर्मेट के संदर्भ में ईपीएस का पूर्ण रूप क्या होता है? ईपीएस का पूर्ण रूप होता है friends encapsulated postscript file, encapsulated postscript file. तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिप्टोग्राफिक एल्गोरिदम में एनक्रिप्टेड मैसेज को जो भी अवरुद्ध करेगा वह क्या कहलाता है? वह कहलाता है फ्रेंड्स ऑप्शन ए वास्तविक डेटा देखेगा, ऑप्शन बी काल्पनिक डेटा देखेगा, ऑप्शन सी प्लेन टेक्स्ट देखेगा, ऑप्शन डी डिकोडेड टेक्स्ट को देखेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा वह क्या देखेगा, एक काल्पनिक डेटा को देखेगा। क्योंकि एनक्रिप्शन मैसेज में क्या होता है कि ओरिजिनल मैसेज को आप कोडेड फॉर्म में लिख देते हैं जिसको डिकोड करना पड़ता है, तो ये यह एक तरीके से काल्पनिक डेटा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन किसका संबंध एम एस वर्ड 2016 के होम टैब के एडिटिंग ग्रुप से नहीं है? Option A find, option B paste, option C replace, option D select. तो एम एस वर्ड के होम टैब से नहीं है, वह क्या है? पेस्ट। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स आई होप जो हमने 26 आज क्वेश्चन को डिस्कस किया ये आपको पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर ये इसी तरीके की और वीडियो देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आगामी जो भी वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। फ्रेंड्स इसी तरीके से हम विभिन्न परीक्षाओं के prevoiusyearquestion को सॉल्व कराते हैं, तो आप उनको देख सकते हैं। और साथ ही साथ आपको computer की computer कॉन्सेप्ट नामक सीरीज आपके सामने वाली है, जिसमें हम बेसिक टू एडवांस computer को डिस्कस करेंगे। तो यदि आप वो सारी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर जरूर कर लीजिएगा। आपसे जल्द ही मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।